हम लोग देखते हैं एक सर कि लोग क्या कर रहे हैं कि लोग बी टेक भी नो अटेंडिंग करने ही कोशिश करते हैं दोस्तो ओनलाइन मोड एक अलग मोड है जिसमें कि युनिवस्टीज ने चलाए अपने प्रोग्राम्स या तो वो नैक A-plus accredited होते हैं दोस्तो आप ऐसे समझए कि आपने किसी भी उनिवस्टी में B.Ed में admission ले लिया दोस्तो नोन अटेंडिंग एजुकेशन या फिर हम कहें नोन अटेंडिंग में admission ले लेना किसी भी कॉर्स में चाहिए आप admission लेते हैं नोन अटेंडिंग प्रोसेस से क्या ये valid होगा साथ में ही बहुत सारी ऐसे private universities है बहुत सारी क्या maximum universities में कहूँगा जो non-attending वे से अपनी seats को fill करती है अपनी seats को fill करती है मतलब की LLB को ले ली जीए BA ले ली जीए BTEC हो, MTEC हो Pharmacy में भी, Nursing में भी हमने देखा है BPT में लगबग सभी courses है कोई भी course अच्छूता नहीं है इवन हमने तो medical courses भी देखे हैं जैसे कि BAMS, BDS, even MBBS को भी अब बात दोस्तों या आती है क्या non-attending valid होता है मतलब क्या लीगल एक process है जहांपर कि आप बिना class लगाए भी अपने course को complete कर सकते हो क्या ऐसा कोई process है या फिर ये illegal तरीके से चलाया जाता है government university हो, private university हो, colleges हो या फिर कोई भी संस्थान हो अक्सर देखा जाता है कि non-attending में admission ले लेते हैं पहले तो non-attending के बारे में आपको पता होना चाहिए ना ही तो ये distance है, ना ही ये online है और ना ही इसको आप पूरी तरह से regular ही बोल पाते हो तो non-attending ये होता क्या है इसी के बारे में आप discuss करेंगे अपने इस वीडियो के मातिरम से detail में आपको बताऊंगा कहीं ऐसा नहों कि आपका admission भी valid तो नहीं आपने लिया हुआ है कहीं पर भी admission classes आप लगाते नहीं हो सिर्फ exams देने के लिए आप जाने वाले हो क्या होता है इसका मतलब सब कुछ आप जानेंगे ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ दोस्तों हलक हमेशा से हमारी कोशिश रहती है कि हम आपको education के बारे में पूरी information पूरी जानकारी आप तक पहुचा सके आपको education के बारे में सब बता सके ताकि आपके साथ कोई किसी तरह की problem या fraud ना हो जाए दोस्तों online mode एक अलग mode है जिसमें कि universities ने चलाए अपने programs या तो वो NEC A Plus accredited होते हैं या फिर उन्हें approval मिला होता है distance में course चलाने का या फिर वो online program से ला रहे है क्योंकि वो NIRF की ranking में आते हैं दोस्तों अगर आपको इस वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरी आपसे गुजारिश है आपसे request है कि आप हमारी वीडियो को अभी like करें चैनल को अभी subscribe करें जो कि आपके लिए बिलकुल free है बट इससे हमें प्रौशान मिलता है motivation मिलता है इसी तरह की educational videos आप तक पहुचाने के लिए मैं ये courses बात कर रहा हूँ उन courses की जो courses चलाए जा सकते हैं पर दोस्तो हमने एक video detail में बनाया था जिसमें आपको बताया था कौन-कौन से courses नहीं चलाए जा सकते online mode पर या फिर part time mode पर even और किसी mode पर भी नहीं चलाए जा सकते हैं फिर वो सिर्फ और सिर्फ regular program ही चलाए जा सकते हैं non attending कैसे आता है non attending दोस्तो आप ऐसे समझेए कि आपने किसी भी university में B.A.D. में admission ले लिया B.A.D. में admission ले लिया, admission लेने के बाद अब आप classes नहीं attend कर रहे हैं आप सिर्फ और सिर्फ exams देने जाएंगे या practical देने जाएंगे और आपको admit card भी मिल जाएगा आप exams भी दे आओगे इसे बोलते है non attending ये legal नहीं होता दोस्तो ये एक illegal process है जिसमें कि start guard से मतलब कि आपकी private university हो government university हो college हो उसकी start guard से आप इस program को आगे बढ़ाते हैं ये कहीं से भी legal नहीं होता है और मैं ये बात बोलू कि ये कोई नया process नहीं है ये कोई नया तरीका नहीं है colleges का universities का अपनी streets को fill करने के लिए ये बात government को भी पता है ये बात higher authorities को भी पता है इस तरह से admissions लिये जाते हैं classes नहीं दी जाती सिर्फर सिर्फ candidate अपने exams को attend करता है बढ़ ये illegal है दोस्तों आप कोई भी consultant है कोई भी आप institute run करते हैं और आप चाहते हैं tie up करना Indian universities colleges से या फिर online education में आप काम करना चाहते हैं जैसे online MBA होता है या फिर आप चाहते हैं study abroad में काम करना नए नए universities से tie up करना चाहते हैं तो आप इस association का सहारा ले सकते हैं association of all educational institutes and universities जिसकी website है www.aaeiu.in यहां आपको सभी तरह की मदद मिलेंगी और साथ ही अगर कोई भी university आपको परिशान करती है कोई college परिशान करता है तो भी आप इस association की मदद ले सकते हैं WhatsApp करें इस association को वो आप खुद आपको reply करेंगे और आपको सब details आपके number पर भेज़ दी जाएगी अब होता क्या है दोस्तों आपको समझने वाली बात यह है कि मान लिजिए आप B.A.D. में admission लेते हैं B.A.D. के बारे में काफी कुछ आपको knowledge है आप फड़े लिके हैं और आ lot degree आप बढ़ती हैं हाला कि अपने हिंदुस्तान में बहुत तरीके से illegal education दी जाती है पर मैं हमेशा से आपको बोलता हूँ organization को वही employee चाहिए जो एक employee 10 का काम कर सके ना कि वो employees तो 10 लोग एक का काम भी डंग से ना कर पाएं ऐसे employees किसी को चाहिए नहीं तो practically knowledge आपको होनी चाहिए आपको पता होना चाहिए क्या आप पढ़कर गए हो किताबे पढ़ने के बाद में knowledge तो आपको मिल जाती है आपको process पता चल जाता है बट आप उस पर पूरी तरीके से काम कर पाओगे जरूरी नहीं जैसे कि आप LLB करते हैं non attending में LLB आपने non attending में कर ली अब आपको ये तो पता है कि CRPC क्या बोलता है IPC क्या बोलता है evidence act क्या बोलता है constitution India क्या बोलता है पढ़तो आपने लिया थोड़ा ब application लगाएंगी तो वो जो non attending की आपने degree ले ली वो किसी काम की नहीं है काम की वो तभी होगी जब उसके बारे में आपको बहुत अच्छी knowledge होगी training आपने ले रखी होगी हम लोग देखते हैं अकसर कि लोग क्या कर रहे हैं कि लोग B.Tech भी non attending करने की कोशिश करते हैं universities admission दे देती हैं कि ठीक exams देने आप आजाना देखा जाये तो ऐसे colleges ऐसी universities की ठीक से inspection तक नहीं करे जाती inspection होती नहीं है inspectioner होगी तो यह सामने आप ही जिस तरह से MCI करती है inspection उस तरह से अगर inspection हो कि कितनी OPD है कितने मरीज हैं वहाँ पर कितने लोगों का operation हुआ है कितने लोगों का treatment चल रहा है इस तरह का अगर inspection होना शुरू हो जाए तो मेरा मानना है कि non attending का बिल्कुल सिस्टम ही खतम हो सकता है पर वो क्या करें students जो मजबूर है मतलब कि student कहीं लगे job कर रहे है इस student ने graduation की थी आज से 18 साल पहले अब उसको ज़रूवत फील हुई कि मैं क्यों बी एड कर लूँ कम से कम private school में तो पढ़ा ही लूँगा लोग आपको distance बोलकर आपका admission ले लेते हैं कि distance है यह distance बिल्कुल नहीं है लोग बोलते है part time तरीके से part time mode बिल्कुल नहीं है ऐसा बिल्कुल नहीं होता आपकी attendance का जो criteria दिया है UGC ने guideline दी है universities को क्यों सभी universities UGC दुवारा ही regulate की जाती है तो उनके rules को follow करना पड़ता है तो ऐसा नहीं होता कोई भी university आपको non attending legally करा दे illegal process है कोई भी किसी तरह की दोस्तो आप जानकारी चाते हैं किसी भी तरह की जानकारी आप चाते हैं education से related college के related university या course के बारे में comment box में अपने सवाल जूर पूछना और अगला किस topic पर वीडियो चाते हैं वो भी बताना हम उस तरह की educational वीडियो दोस्तों आप तक पोच सके सबसे पहले बहुत बहुत शुक्या दोसर नहीं वाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के रहे हैं